बिजनेस opportunity के ऑब्जेक्टिव्स क्या कहते हैं, पहले पॉइंट से ध्यान से सुनो जो मैंने यहां पे हाईलाइट करके रखा है। बिलीव मी, तुम्हें सारी चीजें वन बाय वन क्लियर होती चली जाएंगी। और हां, बिल्कुल भी फिक्र मत करना, ये सारे जो notes हैं ये डिस्क्रिप्शन में दिए हुए हैं और मैंने, अ, कमेंट बॉक्स में भी पिन कर दिया है। जाओ डाउनलोड करो, चिल होके मेरे साथ पढ़ाई करो, इसके बाहर से कुछ नहीं आना, आई कैन गारंटी यू। पढ़ ली तुम्हारी जगह, मैंने सारी एमसीक्यूज बुक उठा के पढ़ ली। ये जो कंटेंट तैयार किया है ये बहुत सेफ एंड सिक्योर कंटेंट है, तभी 20 days pledge में, अदरवाइज नहीं होता। And to be very honest, this is not a revision series. अगर तुम वो माइंडसेट लेके आए हो तो यहां से जा सकते हो। ये पूरा कॉन्सेप्चुअल सीरीज है जो अगर तुम पहले दिन से भी कुछ नहीं पढ़ते हुए आए हो तुम्हें 100% कंटेंट बनेगा। छाती ठोक के कह रहा हूं, एग्जाम जब देके आ जाओ, गलत हूं तो गाली खूब देना, कोई दिक्कत नहीं अपन को।
से कचरा निकाल, गाड़ी वाला आया घर से कचरा निकाल।
शुरुआत कर रहा हूं बिजनेस अपॉर्चुनिटीज के ऑब्जेक्टिव के साथ, उद्देश्य के साथ। It should clearly state the problem. देखो, बिजनेस opportunity ये बताती है, आप मार्केट को जब एनालाइज करना चालू करोगे तुम्हें ये पता चलेगा कि मार्केट में क्या प्रॉब्लम्स है। बिकॉज एज अ बिजनेस आप कुछ नहीं हो, आप प्रॉब्लम सॉल्वर हो। अच्छा ये प्रॉब्लम है, मैं सॉल्व कर दूंगा। पेट्रोल पंप नहीं है किसी एरिया में, मैं पेट्रोल पंप खोल दूंगा। ऐसे तुम प्रॉब्लम सॉल्व करते हो। So whenever you are developing a product, whenever you are developing a service, you are doing nothing but solving a problem. तो पता करो कि कस्टमर को चाहिए क्या। That is the first thing that you have to do. Now फिर आइडेंटिफाई करो उस ग्रुप को जो वो प्रॉब्लम फेस कर रहा है। जो भी ग्रुप है, जो भी प्रॉब्लम फेस कर रहा है, उसको आइडेंटिफाई करो। अब वो ग्रुप को सेगमेंटेशन करना क्यों जरूरी है, उससे तुम्हें पता चलेगा वो कौन सा कस्टमर बेस है, क्या वो रिच क्लास है, क्या वो मिडिल क्लास है, क्या वो लोअर क्लास है। पैसा देखना पड़ता है तुम्हें, साथ साथ में एटीट्यूड कस्टमर का देखना पड़ता है, whether they will accept your product और नॉट। मैं इसकी बहुत छोटी सी स्टोरी तुम्हें बताता हूं। आ, ये जो घर घर जाकर किराने का सामान डिलीवर करने वाली बात है, चाहे बिग बास्केट है, चाहे ऑनडोर है, या तुम्हें बिग बाजार वगैरह तुमने देखा होगा, इन्होंने करा क्या था, they started finding out the problem. जब कस्टमर बाहर नहीं निकल पा रहा था कोविड सिनेरियो के कारण, they understood the problem. Okay, customer किराना या बड़े बड़े मॉल्स में आके शॉपिंग नहीं करना चाहेगा बिकॉज वो कोविड के कारण डरा हुआ है। उन्होंने प्रॉब्लम फाइंड आउट की, then they started identify the group facing the problem. ये कौन सा ग्रुप है हमारे यहाँ पे, आखिर कस्टमर कौन सा था, क्या वो मीडियम क्लास कस्टमर है, क्या वो हाई क्लास कस्टमर है, या क्या वो कस्टमर है जो डिलीवरी चार्जेस पे करने के लिए तैयार हो जाएगा। And they understood the concept, if they are adding 50, 60, 70 rupees as delivery charges, customer देने को तैयार था। तो उन्होंने पूरा रिसर्च वर्क किया and then they started finding out the market, finding the market acceptability of the solution to the problem. जो आपने सोल्यूशन दिया ना, आपने ये देखा कि मार्केट एक्सेप्टेबिलिटी होगी या नहीं। सारी कंपनीज की ऐप डेवलप होकर तैयार हो गई थी, ऑल दो बिग बाजार वगैरह की तो पहले से ऐप थी, लेकिन तुम्हें नहीं पता होगा, मैंने उनके टर्नओवर्स देखे तुम्हारे entrepreneurship के इस चैप्टर के लिए, उनकी ऐप से होने वाले ऑर्डर्स कोविड से पहले और उनकी ऐप से होने वाले ऑर्डर्स कोविड के बाद 70% हाइक पे थे। क्यों? क्योंकि उन्हें पता था कि मार्केट एक्सेप्टेबिलिटी मिलेगी उनकी ऐप्स को, just because of one simple reason, customer डर रहा है मार्केट में आने में, क्राउड में आने में और वहां पे खरीदारी करने में। वो कह रहा है 100 रुपए भले ही मेरे डिलीवरी चार्जेस के चले जाएं, लेकिन मैं कोविड लेके तो घर नहीं आऊंगा। तो जब सामान आता था तुम्हें भी याद होगा, तुम स्प्रे कर करके पूरा साफ करते थे। तो वो जो सिनेरियो है वो यही पूरी सिनेरियो बताता है, opportunity को फाइंड आउट करना। ऐसे वर्स्ट सिचुएशन में भी अमूल के प्रोडक्ट्स तुम्हें नहीं पता होगा, मैं एक और एग्जांपल दे देता हूं ताकि ऑब्जेक्टिव्स पूरे क्लियर हो जाए। अमूल ने क्या किया था, प्रॉब्लम को पकड़ लिया था ना। अमूल ने प्रॉब्लम को नहीं पकड़ा था, बेसिकली बिजनेस opportunity को पकड़ा था। अमूल जानता था कि लोग घर बैठे-बैठे खाना बनाएंगे, उनका बटर बिकना चालू हो गया, चीज बिकना चालू हो गया, क्योंकि लोगों को बर्गर वगैरह सब ट्राई करना है। देन उन्होंने टारगेटेड मार्केट को भी पकड़ लिया, उन्हें मालूम था कि कौन सा टारगेटेड मार्केट है। दूध उनका भयंकर बिका, दही उनका भयंकर बिका, मीठा दही भयंकर बिका। हम जानते हैं ना, हम जब लेने जाते थे अमूल का हर एक प्रोडक्ट शेल्फ से बाहर होता था, आउट ऑफ स्टॉक होता था, बिकॉज हर कोई अमूल का प्रोडक्ट खरीदना चाहता है कि हम जाके घर पे कुछ क्रेजी बनाएंगे, कुछ टेस्टी बनाएंगे। तो उन्होंने क्या किया था, कस्टमर की प्रॉब्लम पकड़ ली थी कि कस्टमर घर पे बैठा हुआ है और वो जो कस्टमर है, जो टिपिकल कस्टमर जो हमारा प्रोडक्ट खरीदता है, अब वो हमारा प्रोडक्ट लेके और भी चीजें बनाना चाहेगा। और अमूल ने उस टाइम पे सप्लाई बढ़ा दी थी। एंड हुआ क्या, उन्होंने ये देखा कि कस्टमर एक्सेप्ट कर रहा है क्या नहीं। उन्होंने पहली बार देखा, उन्हें जैसे ही पहली बार में पता चला था कि जब कोविड आया अचानक से अमूल के प्रोडक्ट मार्केट से गायब होना चालू हो गए। उन्हें पता चल गया कस्टमर एक्सेप्ट कर रहा है, और उसके बाद उन्होंने धड़ाधड़ प्रोडक्शन चालू कर दिए थे। मैं भी पता है लेने गया था, मतलब ऑन डोर है ना अपने यहाँ पे, मैं लेने गया, ठीक है।
हाँ। हाँ।
ऑन डोर में क्या हो रहा था उस टाइम पे, एक बार में एक ही आ सकता था और वो टोकन वोकन का झंझट था। तो मैं क्राउड लगी हुई थी, वो गोला बना बना के मैं भी वहाँ खड़ा हुआ था।
हाँ।
मैं सिर्फ स्पेसिफिकली क्यों गया था, क्योंकि घर पे हम लोग पिज्ज़ा वगैरह बनाए थे, बर्गर वगैरह बनाए थे, तो मैं चीज़ लेने गया था। भाई मैं खुद वो पूरा चीज़ क्यूब्स आते हैं ना, क्योंकि वो चीज़ के स्लाइसेस नहीं थे, तो मैं पूरा इतना बड़ा डब्बा लेके आया था।
हाँ।
और जब मैंने वहाँ पे पूछा उनसे कि आ, क्या मैं ये ले जा सकता हूँ, बिकॉज ऐसा लग रहा था ना कि पूरा डब्बा आप ले भी जा सकते हो या नहीं। बोलते सर ठीक है अभी तो हम दे देंगे, वैसे अलाउड नहीं है क्योंकि बहुत सारे कस्टमर अमूल की प्रोडक्ट डिमांड कर रहे हैं, एंड अमूल के प्रोडक्ट्स ही अवेलेबल नहीं थे भाई, कहीं पे भी चले जाओ।
तो प्रोडक्शन हो कैसे रहा था क्योंकि पूरे इंडिया में लॉकडाउन था और फिर वो लोग कंपनीज और ये ये सब बंद थे।
बेसिक नेसेसिटीज के अंदर आते हैं ये अमूल के प्रोडक्ट्स।
अच्छा।
एसेंशियल प्रोडक्ट्स का याद कर, कोविड में भी अलाउड था पूरा करना।
हाँ वो तो अलाउड था, वो तो मुझे ही पता है, फूड डिलीवरी ये सब अलाउड था।
एग्जैक्टली, तो वो एसेंशियल में, एसेंशियल की कैटेगरी में डाल के ग्रोसरी वगैरह को उनको निकाल रहे थे। और ये तो पूरा डेयरी प्रोडक्ट आ गया ना, पूरे डेयरी प्रोडक्ट है तो एसेंशियल की कैटेगरी में आता है, जैसे सब्जी भाजी वैसे अमूल के प्रोडक्ट धड़ल्ले से बिके। अमूल ने जितना प्रॉफिट इस सीजन में कमाया है, ऐसी परेशानी वाले टाइम में किसी और ने नहीं कमाया होगा, मतलब ऑब्वियसली कमाया होगा, बट तू समझ रहा है मैं क्या कह रहा हूँ, क्या मार्केट मिला होगा उन्हें।
पर उतना ज़्यादा नहीं।
अब मैं तुम्हें बताता हूं कि इन यूजेस को कहां कहां पूछा जा सकता है, क्योंकि बिलीव मी ये वाली चीज तुम स्किप करने वाले थे अगर मैं नहीं करवाता तुम्हें, तो बचाने आया हूं, ध्यान से सुनो। पहली चीज बोलते हैं आखिर बिजनेस opportunity के क्या यूज हो सकते हैं। मतलब लॉजिकली सोचूं, तो why should we actually worry about business opportunities? आखिर लॉजिक क्या है इसके पीछे? पहला सिंपल सा logic, bring out the new products. अगर आप बिजनेस अपॉर्चुनिटीज को ग्रास्प करना जानते हो, ये देख रहा हो, bring out the new product, तुम नए प्रोडक्ट्स मार्केट में लेके आओगे। बेस्ट केस स्टडीज जो मैंने पूरे entrepreneurship के इस जर्नी में देखी है, हाजमोला। हाजमोला का एक ट्रेडिशनल फ्लेवर आता है, वो ट्रेडिशनल फ्लेवर बिलीव मी उससे अच्छा कुछ आ ही नहीं सकता। लेकिन क्या, अ, बिजनेस opportunity देखते हुए हाजमोला ने अपने आप में एक्सपेरिमेंट नहीं किया? न जाने कौन कौन सा अनारदाना निकाल दिया, इमली फ्लेवर निकाल दिया, बहुत सारे एक्सपेरिमेंट किए बिकॉज ऑफ सेम रीजन। अगर वो, वो बिजनेस opportunity ग्रास्प नहीं करते तो उनका मार्केट शेयर कम होता हुआ चला जाता। तो एक एग्जिस्टिंग entrepreneur को इस बारे में बहुत ज्यादा सोचना पड़ता है। लाइक like, मेरे को अभी जब रिसेंटली मैंने जब रिसर्च करना चालू किया, तुम ही लोगों का ये रिसर्च कर रहा था, अमूल के बारे में पढ़ना चालू किया। जैसे अभी मैंने तुम्हें पूरी बताई ना, अमूल के बहुत प्रोडक्ट्स, आटा वगैरह आना चालू हो गया। अगर, अ, गुजरात साइड, वो, अ, अपना शेखावत कहाँ है गुजरात में, जामनगर के अगर आसपास तुम पता करना चालू करो, अमूल का आटा दलिया वगैरह भी आना चालू हो गया है।
जामनगर।
क्यों? बिकॉज अमूल को पता है, उसने बिजनेस opportunity ग्रास्प करना चालू कर दिया है। Then comes understanding the needs and problems of the market. आप अपने आप को एक नटशेल में नहीं रख सकते, आप अपने आप को एक क्लोज्ड एनवायरनमेंट में नहीं रख सकते। तुम्हें नीड्स एंड प्रॉब्लम्स मार्केट की समझनी पड़ेंगी। इट्स नॉट लाइक कि वन प्रोडक्ट वन मेथोडोलॉजी, ना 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 ना। तुम एक बिजनेस हो, बिजनेस मॉडल हो, तुम्हें अगर बिजनेस अपॉर्चुनिटीज को ग्रास्प करना है तो उनको स्टडी करना प्रॉपरली बहुत जरूरी है। स्टडी कैसे करोगे? On a regular basis need and problems को समझते हुए। एप्पल कितनी भी बड़ी तोप हो, कितना भी बड़ा मार्केट शेयर हो, लेकिन एप्पल इस चीज से बिल्कुल नहीं हिचकिचाया कि उसको रिसर्च करना पड़ा। उसे पता चला कि उसका एक ऐसा मार्केट सेगमेंट है जो अभी भी फिफ्टी सिक्सटी थाउजेंड की रेंज में उससे प्रोडक्ट लेना चाहता है, लेकिन क्योंकि एप्पल का प्रोडक्ट एक लाख रुपए से ऊपर पहुंच चुका था तो वो खरीद नहीं पाता था। फ्लिपकार्ट की सेल बहुत बड़ा एग्जांपल है, तीन लाख एप्पल आईफोन इलेवन बिके, इलेवन, इलेवन एग्जैक्टली। क्यों? क्योंकि उसका मार्केट था थर्टी एट थाउजेंड नाइन हंड्रेड में निकाल दिया एप्पल ने सेल के दौरान। भाई क्या होते हैं तीन लाख आईफोन, सिर्फ because of this, because need and problem को एप्पल ने समझा। एप्पल ने ये जान लिया कि हमारा मार्केट वहां पे बैठा हुआ है, बस हमें उसको इनकैश करने की जरूरत है। That is what the need of business opportunity, क्यों फाइंड आउट करना चाहिए तुम्हें। एंड देन बी क्रिएटिव। अगर आप, अ, बिजनेस अपॉर्चुनिटीज को एनालाइज नहीं करोगे, इंटरप्रेट नहीं करोगे, आप स्टेगनेंट हो जाओगे, ठहराव आ जाएगा आपके बिजनेस में, कुछ ग्रोथ ही नहीं दिखेगी, कुछ प्रोग्रेस ही नहीं दिखेगी if you are not experimenting. So you so you need to be creative, otherwise you will lose the touch जो आपके ऊपर था, आपके पास था। Then increase employment generation. Business is all about growth. वो ग्रोथ अगर तुमने रोक दी तो फिर वो खत्म है बिजनेस, वो बस धीरे धीरे स्लो डेथ जो है वो मर रहा है, डाई हो रहा है। तो अगर आपको एम्प्लॉयमेंट जनरेशन इंक्रीज करना है, देखो आपके ऊपर कोई रिस्क नहीं है, you don't have to increase the employment generation, but that is the result of business opportunities कि आपके बिजनेस में नए माइंड्स आ रहे हैं। अगर आप नई चीजों पे काम कर रहे हो, एज अ बिजनेस ग्रो कर रहे हो, बिजनेस अपॉर्चुनिटीज को ले रहे हो, आप उनको एनालाइज कर रहे हो, तो फिर आपको उसके लिए ह्यूमन रिसोर्स भी चाहिए, वो भी आपके पास एक काम आ जाएगा। Then increase national income. Ultimately ये जो बिजनेस अपॉर्चुनिटीज को हम ग्रास्प करते हैं, हम इन चीजों को यूज करते हैं, हम मार्केट को स्टडी करते हैं, रिसर्च करते हैं, अल्टीमेटली इससे इकोनॉमी को भी बूस्ट मिलता है, इकोनॉमी की नेशनल इनकम बढ़ती है। सिंपल रीजन बीइंग बिकॉज आप अपने आप में ग्रो हो रहे हो। एज अ बिजनेस अगर आप ग्रो होगे, एज एन entrepreneur आप ग्रो होगे, अपॉर्चुनिटीज को ग्रास्प करोगे, नेशनल इनकम ऑटोमेटिकली बढ़ेगी बिकॉज आपका रेवेन्यू बढ़ रहा है। सच बताऊं तो ये अकेला ऐसा टॉपिक था जिसके कारण मुझे इस पूरे चैप्टर के दो पार्ट बनाने पड़े। अब जब मैं समझाना चालू करूंगा ना तो तुम्हारा दिमाग खुल जाएगा कि वाकई में ये चैप्टर एक अलग टाइमिंग मांगता है। आइडिया फील्ड क्या होता है अगर तुम मुझसे पूछो तो, देखो यार बात सिंपल सी है, ये जो टॉपिक है ये ये बताता है कि अगर आप कोई भी चीज चालू करो, डजंट मैटर कौन सा बिजनेस चालू कर रहे हो, बीइंग एन entrepreneur तुम्हें कुछ भी चालू, सब्जी के ठेले से लेकर मॉल में सब्जी बेचने से लेकर गुड्डे गुड़िया बेचने तक, जो भी तुम्हें करना हो उसके लिए तुम्हें आइडिया कहीं से तो जनरेट करना पड़ेगा, वो होता है आइडिया फील्ड। ध्यान दो, जहां पे मैं इस टर्मिनोलॉजी के बारे में समझाना चालू करूंगा, convenient frame of reference for streamlining the process of generation of ideas. Hindi में बोलूंगा ताकि तुम्हें वर्ड बाय वर्ड समझ में आए। कन्वीनियंट फ्रेम ऑफ रेफरेंस मतलब कुछ ऐसी चीजें तुम्हें बता दी जाएंगी जिससे तुम आइडिया जनरेट कर सको। जैसे तुम बोलो अपने दोस्त से, भाई नया बिजनेस चालू करना है, कोई बोले अबे चाउमीन का ठेला खोल ले भाई बहुत कमाएगा। मैं बता रहा हूं, एक बार मैं है ना पानीपुरी वाले के पास गया, मैंने देखा वो पानीपुरी वाले ने जब पैसे वैसे लेने की बात आई ना, खिला विला दिया सब कर दिया, तो भाई वो मैंने पूछा कितने पैसे हुए, बोलता भैया दस रुपए। मैं देने लगा तो मैंने देखा जब तक वो आईफोन 11 पे काम कर रहा था। तुम चिल्ला लो मेरे भाई बाहर, बहुत अच्छा लग रहा है भौंक रहे हो तुम। क्या अपना टीम मेंबर बाहर रह गया क्या कोई है, गेट खोलने को बोल रहा है?
अंदर नहीं आ अंदर नहीं आ पा रहा है।
प्रतीक तो यही है। आ, तो जैसा मैं कह रहा था, कन्वीनियंट फ्रेम्स ऑफ रेफरेंस का मतलब क्या हुआ? गुस्सा हो गया मुझे लग रहा है बाहर, फिर बहुत चला। I don't know तुम्हें ये आवाज आ रही कि नहीं। तुम रात के एक बजे रिकॉर्ड कर रहे हो और जब मैं बोलूंगा तभी वो भौंकता है। तुम रात के एक बजे रिकॉर्ड कर रहे हो सो दैट कोई डिस्टर्ब ना करे। एंड कुत्ते भी लाइक हम हैं ना बर्डी। चलो आगे बढ़ते हैं। आई होप उसको entrepreneurship समझ में आ रहा हो। मेरे को लग रहा है वो डाउट पूछ रहा है। मैंने पानीपुरी वाला एग्जांपल क्यों दिया, क्योंकि जब मैंने उसके पास आईफोन 11 देखा तो मैंने तो यहां पे आके टीम को सबसे पहले बताया छोड़ो सब कुछ, ये पढ़ाना वढ़ाना सब धोखा है, एक काम करते हैं पानीपुरी का ठेला डाल लेते हैं। मैंने सजेशन दिया। यहां पे यही होता है। आइडिया फील्ड का मतलब क्या है, बात समझो। यहां पे हम रेफरेंसेस देते हैं, convenient frames of reference. Convenient frames का मतलब आ, पानीपुरी का ठेला खोल ले, चाउमीन का ठेला खोल ले, फ्रूट्स बेचने लग, या फिर एक काम कर, आ, क्या बोलते हैं, इलेक्ट्रॉनिक्स की आ, दुकान खोल ले। ये कन्वीनियंट फ्रेम्स हैं। कन्वीनियंट फ्रेम्स क्यों हैं? बिकॉज ये ऐसे पार्टीशंस हैं या सेगमेंटेशंस हैं जिसमें हर कोई बिजनेस कर रहा है। ये कोई ऐसा एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी चीज नहीं है जो सामने वाले को समझ में ना आए। भाई इलेक्ट्रॉनिक्स बेच ले, नॉर्मल बिजनेस, भाई अपना बिजनेस ऑनलाइन लेके चले जा। कन्वीनियंट फ्रेम्स है, रेफरेंस ले रहा हूं मैं इससे, ठीक है। अरे तुझे पता है शर्मा जी का लड़का जो है ना वो आजकल फुग्गे बेच रहा है और क्या दनादन फुग्गे बिक रहे हैं, पीले कलर का तो हर बार खत्म हो जाता है। कन्वीनियंट फ्रेम ऑफ रेफरेंस, ये ऐसा कन्वीनियंट मतलब होता है बहुत इजी, बहुत रिलैक्सिंग, जो सबको समझ में आ जाए। तो मैंने बहुत बेसिक सा रेफरेंस लिया for streamlining the process of generation of idea. इससे क्या होता है, आइडिया जो जनरेट करने वाला मेथोडोलॉजी होता है बहुत स्ट्रीमलाइन हो जाता है, बहुत नॉर्मल सा हो जाता है, कुछ कॉम्प्लिकेटेड नहीं लगता। यानी जहां से तुम बिजनेस opportunity ढूंढ रहे हो वो बहुत सिंपल चीज होनी चाहिए, बेसिक चीज होनी चाहिए, जहां से फिर आगे तुम कॉम्प्लिकेशंस जोड़ सकते हो। अच्छा इसको ऐसे करें, वैसे करें, ये करें, वो करें, बट बेस अपना जो है ना वो बहुत सिंपल रखो। यहां पे वही बोला गया है आइडिया फील्ड, फिर से बोलूंगा प्लीज सुन लेना क्योंकि ये बहुत डिटेल में पूछा जा सकता है और बहुत अजीब तरीके से पूछा जा सकता है। Like giving any kind of example, like मैंने एक, एक एमसीक्यू बुक में देखा था, opening up a stall for South Indian food, that is idea field. Suggestion given by someone to opening up a South Indian food stall, that is idea field. कि किसी ने किसी को सजेस्ट कर दिया साउथ इंडियन फूड स्टॉल बना ले, एस्टैब्लिश कर दे, वो क्या है, वो आइडिया फील्ड है। सो that उससे जो प्रोसेस था आइडिया जनरेशन का वो बहुत स्ट्रीमलाइन हो गया, बहुत नॉर्मल सी चीज हो गई, anyone can give the idea. तो ये चीज तो ये हो गई। Now ways of collecting ideas, आखिर ऐसे कौन-कौन से वेज हैं वो आइडिया फील्ड के अंदर जहां से तुम आइडियाज कलेक्ट कर सकते हो। लाइक ठीक है चलो तुम अपने दोस्त से नहीं पूछ रहे, कोई फैमिली पर्सन नहीं है जिससे तुम रेफरेंस लेना चाहते हो, तुम तो जो मेथडोलॉजीज हैं या जो आइडियोलॉजीज मार्केट में चल रही हैं उसके थ्रू रेफरेंस लेना चाहते हो। तो there are various sources of idea fields, बहुत सारे सोर्सेज मिलेंगे जहां से तुम आइडियाज निकाल सकते हो और उस पर अपना बिजनेस एस्टैब्लिश कर सकते हो। तो देखो पहला तो आ जाता है तुम्हारा नेचुरल रिसोर्स। नेचुरल रिसोर्स में जो भी नेचुरल रिसोर्सेज हैं, फॉरेस्ट रिसोर्सेज, एग्रीकल्चर, हॉर्टिकल्चर, वो फैंसी वे नहीं होता एकदम औषधियां उगाने का, वो हो गया, मिनरल्स हो गए, एनिमल हस्बेंड्री या फिर ह्यूमन रिसोर्सेज, ये बेसिकली नेचुरल रिसोर्सेज हैं। ये कभी खत्म नहीं होगा, ये बहुत कॉमन वे है एक आइडिया जनरेट करने का। चलो let's start from natural resources, दूध बेचना चालू कर देते हैं, इससे अच्छा क्या होगा, आराम से दूध पीना कोई बंद कर ही नहीं सकता। तो ये तो ऐसा बिजनेस है जो हमेशा चलता रहेगा। और फिर कहीं आइडिया ना मिले तो हमारी भारतीय बॉलीवुड मूवीज की तरह तुम भी आइडिया उठा सकते हो एग्जिस्टिंग प्रोडक्ट और सर्विसेज से, जो चल रहे हैं मार्केट में उसी की कॉपी बेचना चालू कर दो। एडिडास का एबीबास बना दो, पूमा का चूमा बना दो, रीबॉक का जीबॉक बना दो, तो वो भी तुम कर सकते, बाटा का मतलब तुम मेरी बात समझ गए मैं कहना क्या चाहता हूं, ठीक है। So a great, sorry, a great business idea combines skills with imagination and market demand. जो एक ग्रेट बिजनेस आइडिया होता है ना, वो जो आपका स्किल सेट है, आपका जो टैलेंट है, जो अंदर से आता है ना एकदम भाई ये कर सकते हैं, उस स्किल को अपनी इमेजिनेशन के साथ, अपने विजन के साथ कंबाइन कर सकते हो। फिर ये देख सकते हो कि क्या उसकी मार्केट डिमांड जनरेट होगी, क्या लोग उसको खरीदना चाहेंगे, एंड बिलीव मी वहां पे मार्केट क्रिएट होता चला जाता है। अरे मैं तुम्हें इतना बेसिक सा एग्जाम्पल दे सकता हूं। प्रियांशु वो पन्नी देना, वो अपन ने वहां पर बुक में रैप करके रख रखी है जो, हाँ यही वाली, दैट मैं तुम्हें इतना बेसिक बता सकता हूं। लाइक इसका मार्केट इंडिया में इससे पहले कभी नहीं था। This this is our business studies book जो हम कुरियर करते हैं। uh, इसके ऊपर ये जो पन्नी है ना, we have purchased it separately, and ये सिर्फ काम आती है, या इसके अंदर लगा हुआ बबल रैप ले लो यार, ये सिर्फ काई के लिए काम आती है, जस्ट के एक गुड दूसरी जगह तक, एक जगह से दूसरी जगह तक बहुत ईजी वे में पहुंच जाए बिना डैमेज हुए। तो आपने बहुत बेसिक सा आइडिया उठाया कि यार पैकेजिंग में लोग पन्नी वन्नी यूज करते ही थे, ये सब यूज होते ही है, तो यार यूज तो होगा, इसका खत्म तो हो नहीं सकता है। आपने इससे एक इमेजिनेशन लगाया कि अमेजन पे बिकेंगी चीजें, फ्लिपकार्ट पे बिकेंगी, उनको पैकेजिंग के लिए भी तो चाहिए होगा, एंड आपने पैकेजिंग बिजनेस खोल दिया। तो यहां पे आपने अपनी स्किल्स को, आपका स्किल क्या है, स्किल सेट क्या है, you know कि बिजनेसेस कैसे वर्क करते हैं, आपकी इमेजिनेशन क्या थी, अमेजन फ्लिपकार्ट और ये सब जो है इनको इन चीजों की जरूरत, पैकेजिंग की जरूरत पड़ेगी, एंड आपने देखा मार्केट डिमांड भी है उसकी और आपने उस आइडिया को इंप्लीमेंट कर दिया। सो एग्जिस्टिंग प्रोडक्ट और सर्विसेज को आपने और फैंसी बना दिया। मैं तो आजकल देखता हूं बड़े भैया बड़े बड़े घरों में क्या होता है, हमारे टाइम में, हमारे जमाने में डस्टबिन में सीधे कचरा डालते थे। आजकल नहीं नहीं, पहले डस्टबिन में पन्नी बिछेगी, उसके अंदर कचरा जाएगा, फिर वो पन्नी रैप करके गाड़ी वाला आए घर से कचरा निकाल, जैसे मैं तुम्हारे दिमाग से निकाल रहा हूं। तो वो चीजें की जाती हैं। मार्केट दिखा, डस्टबिन की पन्नी बनाना चालू कर दी गई कि भैया उससे अपन कचरा फेंकेंगे। ये होता है लर्निंग फ्रॉम एग्जिस्टिंग प्रोडक्ट और सर्विसेज से। फिर आता है मार्केट ड्रिवन और डिमांड ड्रिवन आइडियाज। ये कहां से आइडियोलॉजी आती है? मार्केट ड्रिवन, जो ट्रेंड चल रहा है उसी के साथ निकल लो। डिमांड ड्रिवन आइडियाज, जिस चीज की भी अभी हाइप चल रही है, डिमांड चल रही है, उसके साथ निकल लो। अब यार इसका लेटेस्ट एग्जांपल क्या हो सकता है, मैं तुम्हें बताता हूं कि मैंने आज तक चाय की इतनी हाइप नहीं देखी जितनी मैंने पास्ट फाइव इयर्स के अंदर देख ली है। एमबीए चाय वाला, चाय सुट्टा बार, न जाने कितने कितने ब्रांड्स इंडिया में स्टैब्लिश हो गए। कुल्लड़ में चाय पीने का ट्रेंड आ गया है, वो कुछ नहीं है और मैंने उस पर एमसीक्यूज देख लिए, इसलिए मैं उसका एग्जांपल ले रहा हूं। मार्केट ड्रिवन और डिमांड ड्रिवन आइडिया है, कुछ नहीं। आपने क्या करा, किसी दूसरे का आइडिया कॉपी कर लिया क्योंकि मार्केट में वो चीज चल रही है। अगर आज पता है तौहीन से बड़ा नहीं होता है, अगर मैं किसी चाय वाले की दुकान पे चले जाऊं और वो मुझे कागज के कप में चाय दे दे, बड़ा अंदर से अजीब लगता है, या तो कांच वाला कप हो या तो कुल्लड़ हो। ये मार्केट ड्रिवन आइडियाज होते हैं। आपने ज्यादा मेहनत नहीं की। Market research is a key factor to maintain competitiveness और competitors over competitors. Market research is a key factor to maintain competitiveness over competitors. Market research बहुत ज्यादा जरूरी है। तुमने चाय का ठेला खोला लेकिन तुमने अपने आप को कॉन्शियस नहीं रखा, अपने आप को बिजनेस अपॉर्चुनिटीज को लेके अवेयर नहीं रखा, तुमने रिसर्च ही नहीं किया कुछ भी, और तुमने कागज के ग्लासेस में चाय बेचना चालू कर दी। And to be very honest, मैंने सोचा नहीं था मैं ये एग्जांपल दूंगा, बट मैंने एमसीक्यूज देख लिए। दूसरा, आज जब मैं रात को भी चाय पीने गया था, याद है नाइस कैफे के ग्लास में उन्होंने अपन को दिया था वो थर्माकोल जैसे मग में, नाइस कैफे में। तो भाई वहां से मेरा दिमाग खराब हुआ कि मेरे को तो कुल्लड़ में चाय चाहिए थी। मैंने उससे पूछा भी भैया कुल्लड़ कहाँ है आपका, तो बोलता भैया आज खत्म हो गए कुल्लड़ हमारे। That is what market driven demand is, और सॉरी मार्केट ड्रिवन और डिमांड ड्रिवन आइडियाज आर, कि पता करो मार्केट में क्या ट्रेंड चल रहा है, क्या चीजें हो रही हैं, और उसके अकॉर्डिंग चीजों को बेचना चालू करो। इससे भी आपको अच्छी खासी ग्रोथ मिलेगी। अच्छा, तुम ज्यादा रिस्क नहीं लेना चाहते तो फिर आ जाओ ट्रेडिंग रिलेटेड आइडियाज पे। यहां पे क्या करोगे, तुम बल्क बाय करोगे, बल्क सेल करोगे, मतलब वैसे तो पार्ट्स में सेल करोगे लेकिन बल्क बाय करोगे। ट्रेडिंग रिलेटेड आइडियाज में आप ज्यादा रिस्क नहीं लेते हो और आपके लिए ईजियर होता है लॉन्च करना। आप क्या करोगे इसमें, आप मीडिएटर बन जाओगे।
Becoming a mediator is easy because you have to buy in bulk and you have to sell it to the retailers जो आगे कस्टमर तक बेचते रहेंगे या गवर्नमेंट को बेचते रहेंगे, डजंट इवन मैटर। आपको बस यहाँ पे बल्क बाय करना है और इकट्ठा सेल भी कर देना है। आप अपना मार्जिन ऑफ प्रॉफिट रखो और आगे प्रोडक्ट को निकाल दो। सो अगर आपको ज्यादा रिस्क नहीं लेना है, अगर आपको इजी टू लॉन्च रखना है, मेरी बात ध्यान से सुनना, बाद में बोलोगे बाबा जी आपने बताया नहीं था, मैं फिर से एम्फेसाइज कर रहा हूं, अगर आपको इजीली लॉन्च करना है और साथ-साथ में अगर आपको रिस्क कम लेना है, ट्रेडिंग रिलेटेड आइडियाज बहुत अच्छे होते हैं, होलसेलर बन जाओ, बल्क में खरीदो, रिटेलर्स को बेच मारो इकट्ठा बल्क बल्क करते हुए, तुम्हारा काम आसान हो जाएगा, तुम्हारे पास कभी स्टॉक पाइलअप नहीं होगा क्योंकि डिमांड कंटिन्यूस फ्लो होती रहती है। तुम्हें यह नहीं देखना कि कस्टमर खरीदेगा या नहीं, तुमसे तो रिटेलर्स खरीद लेंगे या सरकार को अगर डायरेक्टली सप्लाई करते होगे तो वो बात हो जाएगी। सर्विस सेक्टर ऐसी चीज है, अगर तुम एज अ बिजनेसमैन खोल दो वो कभी बंद नहीं हो सकती। बीपीओ सुना होगा तुमने, आउटसोर्सिंग सुना होगा, वो टेलीकॉलिंग वगैरह वाले सुने होंगे। तो बीपीओ एक ऐसी सर्विस है जो कभी बंद नहीं होनी, क्योंकि जितने बिजनेसेस इंडिया में ग्रो होंगे, बहुत प्यार मोहब्बत से सुनना, उनको बीपीओ की जरूरत पड़ेगी, आउटसोर्सिंग की जरूरत पड़ेगी। सर्विसेज तो एंडलेस हैं। मैं तो तुम्हें एक छोटा सा एग्जांपल दे रहा हूं। अगर आज कोई ब्रांड बिल्कुल स्टार्टिंग अप है, एक बेबी प्रोडक्ट है, शुरुआती है उसकी और उसको आगे ग्रो होना है फ्यूचर में, तो फिर क्या होगा, उसको कस्टमर की नीड्स को देखना पड़ेगा, कस्टमर की कंप्लेंट्स को झेलना पड़ेगा, कस्टमर को प्रॉपर वे में सेटिस्फाई करना होगा, जिसके लिए उसे कस्टमर केयर सेंटर बनाने पड़ेंगे। वहां पे ये बीपीओ बिजनेस प्रोसेस आउटसोर्सिंग जो होती है वो करना पड़ेगा, लोगों को लेके आना पड़ेगा जहां पे वो कस्टमर के फीडबैक्स ले सकें, कस्टमर्स के कॉल्स अटेंड कर सकें। तो यानी service sector is never going to die in any way. कुछ भी ले लो, अर्बन क्लैप ले लो यार, आज के टाइम पे घर आके कटिंग करवा देते हैं सारी चीजें। तुम्हें लगता होगा तुम्हारी जगह पे पॉपुलर नहीं है, दिल्ली चले जाओ, मुंबई चले जाओ, भयंकर पॉपुलर है, लोग घर पे ही बुलाते हैं, बाहर हेयर कट ले जाना छोड़ दिया उन्होंने। तो ये चीजें, सर्विसेज, होम डिलीवरी ले लो यार, तुम्हारा घर जोमैटो से तुम ऑर्डर कर देते हो। Services is a sector India जैसी जगह पे तो कभी नहीं मर सकता। और अगर तुम्हारे एमसीक्यूज में पूछ लिया जाए ना कि सबसे टफ चीज क्या होती है, वो होते हैं क्रिएटिव एफर्ट्स। लाइक सबसे कॉम्प्लेक्स प्रोसेस कौन सा होगा, ये भी एक एमसीक्यू देखा था मैंने, तो क्रिएटिव एफर्ट्स। अब क्रिएटिव एफर्ट क्या कहता है, apply creativity to spot and harness opportunities. अपनी क्रिएटिविटी लगाओ ताकि तुम स्पॉट कर सको और अपॉर्चुनिटीज को हार्नेस कर सको, मतलब ग्रो कर सको जीरो से। अब ये, अ, opportunity का बाबा जी एक आध कोई एग्जांपल दो यार, स्पॉट करने का और हार्नेस करने का। मैंने चाय वाले तुम्हें एक एग्जांपल दे दिया, चलो उसके आगे का एक स्टेप और बता देता हूं, because I won't confuse you with variety of products. कुल्हड़ चाय एक जगह थी, मैं उस बंदे के यहाँ उससे पहले भी जा चुका हूं, और वहां जब मैंने उससे चाय मांगी तो उसने मुझे बोला भैया ये हम आपको ऐसे कप में चाय सर्व करेंगे कि आप उससे चाय पी लो और फिर आप कप को खा सकते हो। मैंने कहा बहुत बढ़िया, मैंने कहा बहुत अच्छी बात है, चाय पी लूं और चाय का कप भी खा लूं, मतलब तुम मेरा पूरा पैसा वसूल करवा के दोगे। बोलता हाँ भैया पूरा, आप तो कप खा लो, खाने लायक एडिबल है। मैंने कहा वाह। तो ये स्पॉट किया उसने और हार्नेस की opportunity को कि यार देखो कहां क्रिएटिविटी लगा रहे हैं। लेकिन मैं ऑनेस्टली बता रहा हूं, मुझसे, मुझे उससे वाहियात, अ, स्पॉट करना और हार्नेस करना opportunity का नहीं लगा, because, अ, वो जो कप था उसकी अलग फ्रेग्रेंस थी, इलायची वाली, एंड मैं चाय अदरक की पी रहा था, वो दोनों मिलके बहुत भसड़ हो गई थी। एंड मैंने फिर कुल्हड़ में ही चाय पीना पसंद की।
तुम बात समझ रहे हो कि इस पे बहुत इन डेप्थ रिसर्च जाता है। क्रिएटिविटी इज नॉट समथिंग जो तुम कल के कल जनरेट कर दो। क्रिएटिविटी को बहुत टाइम लगता है ग्रो होने में। चलो ठीक है, वो तो ठीक है, मैं ज्यादा डिटेल में नहीं जाऊंगा। It is also, it can also be applied to develop new products and services. ये अप्लाई किया जा सकता है न्यू प्रोडक्ट्स और सर्विसेज को भी डेवलप करने के लिए। अच्छा, कार का आफ्टर मार्केट सुना है तुमने? जो कार एक्सेसरीज का आफ्टर मार्केट होता है, नया म्यूजिक सिस्टम लगवा लो, बढ़िया चमचम लाइट लगवा लो, सीट्स लगवा लो। ये जो मार्केट है ना, तुमने करोल बाग सुना होगा दिल्ली का, ये अभी तक सबसे ज्यादा अनएक्सप्लोर्ड मार्केट है या अनऑर्गेनाइज्ड मार्केट है। तुम कोई भी आर्टिकल पढ़ के देख सकते हो। अगर उसके अंदर तुमने क्रिएटिव एफर्ट्स लगा दिए, तुमने उसको एक, एक रूफ के अंदर ले आए, पूरा एक अम्ब्रेला ब्रांड बना दिया कि भैया एक्सेसरीज ये हैं जिन पे दस-दस साल की वारंटी आ रही है, बिलीव मी वो मार्केट करोड़ों कमाएगा। मैं अभी से तुम्हें एक opportunity दे रहा हूं, रिसर्च करो और अगर हो तो ये एक्सेसरीज मार्केट में उतर जाओ। बहुत एम्पल ऑफ अपॉर्चुनिटीज है। एक बंदा, आ, नया नया उतरा था, मैं नाम नहीं लूंगा उसका अभी, बट वो करोड़ों में छाप रहा है, बढ़िया मर्सिडीज लिया अभी उसने रिसेंटली, क्योंकि ये ऐसा मार्केट है जहां उसने क्रिएटिविटी दिखाई, अ, कार्स के लिए एंड्रॉइड सिस्टम्स निकालना चालू किए और आज बंदा दो साल के अंदर अंदर बढ़िया पैसा छाप रहा है।